सब कहना चाहिए पूरे के पूरे कमीशन खोरी हैं। आप भी कभी बछरू रहे होंगे तो आज सांड का काम कर रहे हैं, वो आपकी सोच है। मैं मैं एक महिला हूँ, महिलाओं का दर्द समझती हूँ। अगर शफी अहमद भी आते हैं तो कमीशन खोरी ही करेंगे, पारसनाथ राजवाड़े भी कमीशन खोरी ही कर रहे हैं। बोल रहे हैं कांग्रेस बहुत देख लिए, इस बार बीजेपी लाना है।
स्पर्श मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल, बेहतरीन कार्डियोलॉजी की सुविधा एक्सपर्ट डॉक्टर के साथ, साथ ही दे रहा है एम्बुलेंस के लिए टोल फ्री नंबर की सुविधा one eight zero zero three zero nine one six one six. Sparsh multi speciality hospital, एक एहसास अपनेपन का।
नमस्कार दर्शकों, मैं प्रशांत और आप देख रहे हैं tirandaj। छत्तीसगढ़ में विधानसभा चुनाव काफी नजदीक आ चुका है। यहाँ की राजन-, राजनीतिक सरगर्मी जो है वो तेज हो चुकी है। हाल ही में भारतीय जनता पार्टी जो कि विपक्ष में है, उन्होंने अपने 21 विधानसभा प्रत्याशियों की सूची जारी कर दी। इसके बाद से जो 21 विधानसभा के जो प्रत्याशी थे वो चुनाव प्रचार में भी अपने लग गए हैं। हम भी tirandaj की पूरी टीम जो है जनता का मूड जानने के लिए प्रत्येक विधानसभा में एक एक करके पहुंच रही है। इसी बीच जो चुनावी रणनीति है, क्या माहौल है, ये सब जानने समझने के लिए हम भटगांव विधानसभा की भाजपा प्रत्याशी लक्ष्मी राजवाड़े जी आज हमारे साथ मौजूद हैं। आपका tirandaj में बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद।
मैं इनका परिचय आपको दे दूं। इस बार भारतीय जनता पार्टी ने भटगांव विधानसभा में एकदम नए चेहरे को मौका दिया है। नए चेहरे ये पहली बार विधायकी लड़ने जा रही हैं, लेकिन चुनावी खेल ये पहले से समझ चुकी हैं। ऐसा हम क्यों, क्यों कह रहे हैं इसको बता दें, ये पीछे पहले जनपद पंचायत चुनाव जीत चुकी हैं, जिला पंचायत चुनाव जीत चुकी हैं और ये भारतीय जनता पार्टी महिला मोर्चा जिला सूरजपुर की जिला अध्यक्ष भी हैं इस समय। और अब तक इन्होंने जो भी चुनाव लड़ा है उसमें एक बार भी इनकी हार नहीं हुई है। भारतीय जनता पार्टी ने जो है एक क्षेत्र का भी समीकरण देखा इस बार कि इस बार क्षेत्र में राजवाड़े समाज की बाहुल्यता है, तो कहीं ना कहीं कोई एक फैक्टर ये भी रहा नए प्रत्याशी के तौर पर इनको लाने का। और जो कि यहाँ पर पारसनाथ राजवाड़े जो कि वर्तमान विधायक हैं वो कांग्रेस से हैं और वो दो बार लगातार चुनाव जीत चुके हैं। अब आइए इनसे कुछ सवाल करते हैं और समझते हैं कि चुनावी माहौल क्या है, इनकी चुनावी तैयारी क्या है और क्षेत्र की राजनीति को लक्ष्मी राजवाड़े जी किस तरीके से देख रही हैं। सबसे पहला सवाल मेरा जाएगा, क्योंकि शुरुआत से करते हैं, आपको टिकट मिला भारतीय जनता पार्टी से, कैसा लगा ये जब आपको मिला, जब आपने सुना कि आपको पहली बार, क्योंकि आप विधायकी लड़ रही हैं, आपको उम्मीद थी पहले से कि मिल रहा है ऐसा टिकट, क्या लगा था?
जी। अपन पहले जनपद सदस्य और जिला पंचायत चुनाव लड़े, उसमें हमको जीत हासिल मिली। मैं तो सबसे पहले उन क्षेत्र के सभी जनताओं से को बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ कि मुझे जिला पंचायत और जनपद पंचायत में मौका दिया। अभी सत्रह तारीख को विधानसभा भटगांव मतलब सूरजपुर जिले में तीन विधानसभा का घोषणा हुआ, जिसमें मुझे भटगांव विधानसभा का प्रत्याशी घोषित किया गया। मैं तो सबसे पहले केंद्रीय नेतृत्व, प्रदेश नेतृत्व और पूरे भाजपा परिवार को बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ कि मुझ जैसे छोटे कार्यकर्ता को उन्होंने मौका दिया।
मेरा अगला सवाल, क्योंकि कांग्रेस की सत्ता है प्रदेश में, और जो मंत्री हैं और यहीं बगल के ही विधानसभा सीतापुर विधानसभा के विधायक हैं अमरजीत भगत जी, उन्होंने जब आप लोगों को टिकट मिला 21 प्रत्याशियों को, उन्होंने पर्टिकुलर किसी आपका या किसी का नाम तो नहीं लिया, लेकिन उन्होंने कहा कि इस बार भारतीय जनता पार्टी ने सांड के सामने बछरू उतार दिया है। ये सुन करके मतलब आपकी इस पर क्या प्रतिक्रिया, आपको क्या लगता है?
मैं मंत्री जी को कहना चाहूँगी कि बछड़ों को किस तरह से पाला पोसा जाता है, दुलारा जाता है, उसी तरह हम आम जनताओं से जुड़े हुए हैं। हम बछरू ही सही, आप भी कभी बछरू रहे होंगे तो आज सांड का काम कर रहे हैं, वो आपकी सोच है। मैं तो ये कहना चाहूँगी, वो उनकी सोच है।
<laughs> उन्होंने साथ ही साथ उन्होंने एक और बात कही थी कि इस बार जो नए नए लोग हैं उसमें हम आपको भी लेंगे क्योंकि पहली बार विधायकी आप भी लड़ रही हैं।
जी जी।
उनके इस बार खेत खलिहान बिक जाएंगे जितने हैं, और अभी अभी वो कुछ दिन के लिए बस खुशी मना रहे हैं कि अभी टिकट मिली है। इस पर क्या कहेंगे आप उनको?
मैंने कहा उनकी ये सोच है।
जनता, आपको क्या लग रहा है कि जनता आपके ऊपर भरोसा जता रही है?
बिल्कुल, भारतीय जनता पार्टी ने कहीं ना कहीं हम जैसे छोटे कार्यकर्ताओं को अभी तो फिलहाल छत्तीसगढ़ में 21 प्रत्याशी घोषित किए हैं, उन्होंने एक विश्वास जताया है और जनता का रिस्पांस बहुत ही अच्छा आ रहा है कि इस बार हाँ नए चेहरे को मौका दिया गया है।
जी। इसमें हाँ, अभी अभी तो आप क्षेत्रों में निकलना भी शुरू कर चुके हैं। जब आप मिल रहे हैं छोटे बच्चों, युवाओं, बुजुर्गों से, क्या क्या
जी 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 जी। बहुत नहीं नहीं बहुत अच्छा रिस्पांस आ रहा है। सब आशीर्वाद दे रहे हैं कि इस बार पूरे अभी तक इक्कीस प्रत्याशी को घोषित किए हैं, ये निकल रहे हैं।
आप पिछले दो बार से यदि हम देखें, लगातार कांग्रेस से पारसनाथ राजवाड़े जो कि यहाँ के वर्तमान विधायक हैं वो चुनाव जीत रहे हैं, तो क्या लग रहा है कि इस बार कांग्रेस का कार्यकाल जो पिछले दस वर्षों का है, इससे जनता का क्या रिस्पांस आ रहा है, आपका उस पर क्या प्रतिक्रिया? और पारसनाथ राजवाड़े को आप कितनी बड़ी चुनौती मान रही हैं अपने लिए यदि उनको टिकट मिलता है? हालांकि अभी ये तय नहीं है कि कांग्रेस से कौन लड़ रहा है, बट अगर उनको मिल जाता है दोबारा, आप कितनी बड़ी चुनौती मानती हैं उनको?
नहीं आ, मैं इसे चुनौती नहीं मानती क्योंकि पारसनाथ जी दस साल विधायक यहाँ रह चुके हैं और अभी अभी की मैं साढ़े चार साल की बात करती हूँ तो छत्तीसगढ़ में कांग्रेस सरकार बनने के बाद लगातार जो भ्रष्टाचार हो रहे हैं महिलाओं के साथ, मैं मैं एक महिला हूँ, महिलाओं का दर्द समझती हूँ। महिलाओं के साथ जो छत्तीसगढ़ में या कहना चाहिए सूरजपुर जिले में जो अपराध बढ़े हुए हैं, वो रेत माफिया हो, आपका कोयला माफिया हो, या मत, मतलब पूरी तरह से छत्तीसगढ़ राज्य की जितनी योजनाएं हैं वो पूरी तरह से भ्रष्ट ही है। चावल घोटाला का आप ले लो, शराब घोटाला ले लो, जो छत्तीस प्रकार का वादा जो उन्होंने किया था पूरी तरह से फेल है।
एक वादे से याद आया, कांग्रेस सरकार ने शराबबंदी का भी वादा किया था घोषणा पत्र में, उसको लेकर के जनता के बीच जब आप जा रही हैं तो कैसा आपको लग रहा है उस चीज को लेकर?
जी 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 जी। जनता का बहुत ही ज़्यादा आक्रोशित है कि उन्होंने घोषणा किया था लेकिन वो पूरा नहीं किए।
अगला सवाल मेरा ये है कि हाल फिलहाल की बात है, आपको टिकट मिलने के बाद ये चीज़ हुआ कि कांग्रेस में भी टिकट को लेकर के काफ़ी ज़्यादा भागदौड़ शुरू हो चुकी है, एक कांग्रेसी नेता है सफ़ी अहमद, उनके समर्थन में कहिए या उनके साथ कहिए, तीन हज़ार की संख्या में लगभग कार्यकर्ता जो हैं उप मुख्यमंत्री जी के पास पहुंचते हैं और आपके विधानसभा के विधायक जो वर्तमान विधायक हैं अभी पारसनाथ जी, इनके ऊपर कमीशन खोरी का आरोप लगा रहे हैं कांग्रेसी नेता और कह रहे हैं इस बार इनकी जहाँ सफ़ी अहमद जी को टिकट मिले। <laughs> इसे आप देख रहे हैं तो आपको क्या लग रहा है कि भाजपा को इससे लाभ हो रहा है?
बिल्कुल, वो पारसनाथ राजवाड़े रहे चाहे शफ़ी अहमद रहे हैं, सब कहना चाहिए पूरे के पूरे कमीशन खोरी ही हैं। अगर शफ़ी अहमद भी आते हैं तो कमीशन खोरी ही करेंगे, पारसनाथ राजवाड़े भी कमीशन खोरी ही कर रहे हैं।
मतलब आप तो सीधे पूरे कांग्रेस पर ही आरोप लगा रही कांग्रेस।
जी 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 जी। मैं कांग्रेस पर पूरी तरह से आरोप लगा रही हूँ कि वो कमीशन खोरी के अलावा जनता हित के लिए कभी सोचा ही नहीं है।
महिलाओं का क्या प्रतिक्रिया आता है जब आप क्षेत्र में जाती हैं? महिलाएं क्या कहती हैं इस विषय पे जो कार्यकाल रहा है?
देखिए, महिलाएं, मैं भी कुछ देर पहले कही महिलाएं बहुत ज़्यादा आक्रोशित हैं। उन्होंने स्वयं सहायता समूह जो आर्थिक रूप से उनको मजबूती मिलती थी, स्वयं सहायता समूह का कर्जा माफ़ के लिए बात किए थे, वो अभी तक पूरे नहीं हुए हैं।
नहीं हुआ।
महिलाएं कहीं ना कहीं अपने आर्थिक रूप को मजबूत करने के लिए लोन लिए हुए थे। उन्होंने सोचा कि शायद ये घोषणा पत्र में दे रहे हैं तो कर्ज माफ़ हो जाएगा, लेकिन उन्होंने कांग्रेस पर विश्वास जताया और छत्तीसगढ़ में कांग्रेस की सरकार बनी, लेकिन पूरी तरह से फेल है। बहुत ही ज़्यादा वो आंगनबाड़ी कार्यकर्ता हो जाए चाहे स्वयं सहायता समूह की बहनें हो जाए, बहुत ही आक्रोशित हैं।
आपको मैंने जैसा शुरुआत में दर्शकों को बताया कि भारतीय जनता पार्टी ने जब आपको टिकट दिया तो कहीं ना कहीं भटगांव विधानसभा में जो राजवाड़े समाज की बाहुल्यता है, ये एक, एक फैक्टर रहा। उसके अलावा और भी कई तरीके से परखा होगा पार्टी ने, वो पार्टी का काम है, लेकिन एक जो फैक्टर था राजवाड़े समाज की बाहुल्यता, उसका आपको प्रॉफिट कहीं ना कहीं मिला। और अब आपको क्या लग रहा है कि राजवाड़े समाज का वोट बढ़ जाएगा? क्योंकि कई विपक्षी जो हैं सोशल मीडिया में कई ऐसी चीज़ें चल रही हैं जिसमें बताया जा रहा है कि आपके खिलाफ है राजवाड़े समाज, तो इस पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है?
नहीं, ये सिर्फ एक प्रकार का प्रोपेगेंडा ही फैलाया जा रहा है। मैं तो कहती हूँ कि राजवाड़े समाज के साथ साथ पूरे सर्व समाज हमारे साथ है, सभी का साथ मुझको मिलने वाला है।
ऐसा?
जी।
ये चीज़ आप क्षेत्र में जा रही हैं तो आपको ये चीज़ लग रहा है? मतलब
हाँ, एकदम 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 पूरे विश्वास के साथ मैं आज आपके सामने बैठी हूँ।
<laughs> ये तो सही बात है। आगे इस पर मैं पूछूंगा आपसे कि क्षेत्र में आप लगातार आरोप लगा रही हैं, क्षेत्र में आप जब घूम रही होंगी तब भी आप बता रही होंगी, तो ऐसा क्या आपको मुख्य कमियां दिख रही हैं जो कांग्रेस सरकार में आपको लगता है भटगांव विधानसभा में जो नहीं हुआ, जो आप होती तो शायद बेटर होता और आप आगे आएंगी तो आप अच्छा कर सकती हैं, तो क्या कमियां क्या हैं भटगांव विधानसभा में जो काम अब तक नहीं हो पाया?
भटगांव विधानसभा में एक मतलब वैसे तो बहुत सारी मांगे थी जो कांग्रेस सरकार ने अभी तक किया नहीं है। कहना चाहूँ कि भटगांव विधानसभा के विधायक ने। मैं अगर भगवान ने मुझ पे, आम जनता ने मुझ पे अगर विश्वास जताया और मुझे भटगांव विधानसभा का प्रत्याशी घोषित करने के साथ साथ अगर मुझे विश्वास विधायक बनाते हैं तो मैं सबसे पहले तो हमारा भटगांव विधानसभा सब कृषि पे आधारित है। मैं हाँ ज़्यादातर लोग।
ज़्यादातर लोग।
तो आए दिन लोगों के साथ समस्या होता है, सब सब्ज़ी की खेती करते हैं। सब्ज़ी का खेती सिर्फ़ लिमिट समय के लिए रहता है क्योंकि वो कुछ दिन बाद ख़राब हो जाता है। तो कोल्ड स्टोरेज जो सब्ज़ी हम वहाँ पे रख सकें, उसके लिए प्र, प्र, प्रथम प्राथमिकता रहेगी।
अच्छा, मतलब आप क्षेत्र के जो किसान हैं उनके लिए सब्जियों को रखने के लिए कोल्ड स्टोरेज की व्यवस्था करना चाहती हैं, ताकि जो सब्जियां खराब हो जाएं और सही जब दाम कम हो, ताकि किसानों को ले दे करके आप फायदा पहुंचाने पे सबसे ज़्यादा आपका ध्यान केंद्रित रहेगा सबसे पहले।
जी। जी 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 जी। हाँ उन हाँ उनका हाँ जी जी जी।
ये तो आप अपना बता दिए कि यदि आपको जनता आ, उस मुकाम पे पहुंचाए तो आप आगे जाकर के ये करेंगी। आपको क्या लगता है विधायक जो पारसनाथ जी हैं दस साल से यहाँ पर हैं, दो बार लगातार जीते, उन्होंने क्या नहीं किया जो यहाँ पर किया जा सकता था? मतलब ऐसी क्या कमियां आपको क्षेत्र में समझ, जब आप बताई कि क्षेत्र की जनता के पास जा रही है तो वो क्या शिकायतें कर रहे हैं, उनकी क्या समस्याएं हैं क्षेत्र की जनता की?
अभी जैसे जा रही हूँ तो जो छोटी छोटी मूलभूत सुविधाएँ हैं वो भी आज तक पूरे नहीं हो पाए हैं। यहाँ तक लोग अपना राशन कार्ड के लिए भी परेशान हैं। कहना चाहिए ये रोड जो गांव-गांव में हम तो देख सकते हैं, इस रास्ते से गुजरते हैं तो हमें रोड मिल रही है प्रधानमंत्री सड़क योजना के तहत रोड दिख रही है, लेकिन ग्रामीण स्तर में एक भी रोड नहीं है। पानी के समय में सबसे ज़्यादा दिक्कतें हो रही हैं, जो आज तक विधायक जी ने कोई भी प्रयास नहीं किया है। लोग बहुत ही ज़्यादा त्रस्त हो गए हैं क्योंकि दस दस साल हो गया उनको आए हुए, दस साल, लेकिन विकास कहीं नहीं दिखा है,
सबसे ग्रामीण क्षेत्रों में विकास ही नहीं हो पाया आपके अनुसार।
नहीं हो पाया है।
तो ग्रामीणों को इस बार क्या कह रहे हैं जब आप जाती हैं मिलने तो उनका क्या कहना रहता है कि कैसे कांग्रेस सरकार पे दोबारा एक बार और भरोसा जताएंगे क्या वो लोग?
नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं जताएंगे। बोल रहे हैं कांग्रेस बहुत देख लिए, इस बार बीजेपी लाना है, भाजपा आएगी और भाजपा के साथ साथ जो राष्ट्र हित के लिए सोचती है, भाजपा राष्ट्र हित के लिए सोचती है, वो कह लीजिए आपका राम मंदिर, अयोध्या राम मंदिर हो जाए। हमारे नरेंद्र मोदी जी के आने के बाद बहुत सारे विकास हुए हैं।
देश केंद्र स्तर पर तो इस बार कहना है कि राज्य में भी आपकी सरकार आएगी।
जी। जी जी, राज्य में सरकार आए और हमारी भारतीय जनता पार्टी राष्ट्रहित के लिए सोचती है और मुझे विश्वास है कि इस बार भारतीय जनता पार्टी के लिए बहुत ही अच्छा और भटगांव विधानसभा के लिए बहुत अच्छा मतलब कमल का फूल खिलने वाला है।
लक्ष्मी राजवाड़े जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। पहले तो आपने अपना कीमती समय निकाल करके हमारे चैनल को दिया और हमसे बातचीत की और चुनावी माहौल जो चुनावी क्षेत्र में जो चल रहा है, जो लोगों की मन में जो समस्याएं हैं, उन सारी चीज़ों को हमारे दर्शकों तक पहुंचाने में आप आए यहाँ पर। लेकिन अब अंत में जनता से आप क्या कहना चाहेंगे?
मैं अपन क्षेत्र कर जनता मन से कहना चाहत हूँ कि मैं आप मन कर छोटे बहन बेटी हूँ। ये बार ररे मन अपन छोटे बहन पर विश्वास दिलाई, ये मोर जीत नहीं आप मन का भी जीत है। और इस बार विश्वास दिला के भारतीय जनता पार्टी भटगांव विधानसभा का विधायक बनाई और निश्चित अगर मुझे विधायक बना थी तो मैं आपका मन कर विश्वास में खरा उतरे का प्रयास करूँ, यही आप मन से विनती अपील है।
तो आज आप सुन रहे थे भटगांव से भाजपा, भटगांव विधानसभा से भाजपा प्रत्याशी लक्ष्मी राजवाड़े जी को। उनके द्वारा आज हमने जाना कि क्षेत्र में कैसा राजनीतिक माहौल चल रहा है, पिछले बार इस बार जो भारतीय जनता पार्टी वो किन मुद्दों को लेकर के सामने चुनाव लड़ने जा रही है। हम आगे और भी विधानसभा में जाएंगे, वहां के लोगों से भी आपको मिलवाएंगे और जो भी आप यानी कि हमारे दर्शकों के मन में जो भी सवाल है चुनाव से रिलेटेड, वो हम उन नेताओं से पूछेंगे, राजनेताओं से पूछेंगे जो इस चुनावी मैदान में उतरने वाले हैं। यदि आपको हमारे वीडियो पसंद आया तो आप हमसे जुड़े रहिए, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और आप अगले बार किस विधानसभा में tirandaj को देखना चाहते हैं आप उस चीज़ को कमेंट में ज़रूर बताइए। धन्यवाद।